अब UPSC की तैयारी के लिए दिल्ली या इलाहाबाद आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Civilsdaily कराने जा रहा है आपकी प्रिपरेशन सीधी यूट्यूब क्लासेस के माध्यम से, जहां हम लेकर आ रहे हैं डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन के टॉपिक्स, प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू को मद्देनजर रखते हुए तमाम वीडियो लेक्चर्स और मेंटरशिप गाइडेंस, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। हम अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं ताकि आप अपना कीमती वक्त सही जगह, सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करें। Press the bell icon and subscribe to our channel to follow #CDrituals.
Hello everybody, नमस्कार। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, स्वागत करता हूं Civilsdaily के यूट्यूब क्लासेस पर, जहां आज हम बात करेंगे UPSC Prelims और मेंस से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट एंड रेलेवेंट टॉपिक्स पर from the Hindu editorial and op-ed section. तो दोस्तों, आज है तारीख 27 दिसंबर, दिन है मंडे, और आप सबसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि देखिए ठंड बढ़ रही है और ओमाइक्रॉन के केसेस भी काफ़ी बढ़ रहे हैं। अगर आप दिल्ली एनसीआर में हैं तो कई जगह पे नाइट कर्फ्यू लग चुका है, तो प्लीज़ आप अपना और अपने फैमिली का ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, और अगर वैक्सीन नहीं लगवाई है तो प्लीज़ वैक्सीन लगवाएं, और फिर से जो 2 गज़ की दूरी थी वो सारी मेंटेन करें और मास्क लगाएं। अपना ख्याल रखें क्योंकि आपको एग्ज़ाम देना है, आपको अपना करियर बनाना है, आप अपना टाइम बर्बाद नहीं कर सकते, लापरवाही नहीं बरत सकते। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने फ्राइडे को कुछ आपसे कमेंट करके लिखने के लिए कहा था, जहां पे ये सारे क्वेश्चंस थे कि what is voice vote, what is bogus voter, electoral bonds, what is service voters, जहां पे कुशाग्र ने बहुत डिटेल्ड में आंसर दिया है। तो जितने भी व्यूअर्स हैं, ऑडियंस है हमारी, I would request you guys to please have a look at Kushagra answer. अगर आपको लगता है कि इनका आंसर आपके आंसर से वेरी करता है तो कमेंट करके बताइए, या फिर इसी पे आप रिप्लाई कर सकते हैं कि sir these are the things और इसमें एडिशनल हो सकती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ऋषभ ने जो कि ऑलरेडी मेंशन किया है, जो सर्विस वोटर्स से डिटेल में मेंशन किया है कौन कौन सी वो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहां पे सर्विस वोटर्स मिलता है। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन था, पोस्टल बैलेट क्या होता है। ठीक है, अगर आपको पता हो पोस्टल बैलेट क्या होता है तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा। ठीक, मूविंग फॉरवर्ड, सो ये एक और क्वेश्चन मैंने दिया था जिसका आंसर होगा सी, और जिसका आंसर करेक्ट नहीं है प्लीज कमेंट करिए ताकि मैं पूरा एक्सप्लेनेशन शेयर कर सकता हूं आपके साथ। एंड जिसका आंसर सही है so well done and congratulation. So moving onward, ये हमारा यूट्यूब Civilsdaily का यूट्यूब चैनल है, प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी भी हमारे 50% जो व्यूअर्स हैं, जो ऑडियंस हैं, वो सब्सक्राइब नहीं की है और हमारी वीडियो देख रही है। अगर हम आपके लाइफ में, आपके प्रिपरेशन में कोई वैल्यू ऐड कर रहे हैं, please subscribe it and press the bell icon. Thank you so much guys. Let us move forward to our first editorial. ठीक है, पहला Editorial जो है, मैं आपको Editorial स्क्रीन पे ले जाना चाहता हूं। पहला Editorial Analysis है related to elderly are assets and not dependants. ठीक है, देखिए कहते हैं कि <clears throat> कुछ वक्त गुजारो बुजुर्गों के साथ, सब कुछ गूगल या फेसबुक पे नहीं मिलता। ठीक है, ये एक बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही इम्पॉर्टेंट सिचुएशन है हमारे पास, जो ऑथर हैं किरण कार्निक, इन्होंने मेंशन किया है यहाँ पे। और ये ऐसी सिचुएशन, ये ऐसी न्यूज़ नहीं है जो कि पहली बार आ रही है। It has been happened in couple of time. ये बुज़ुर्ग, ये हमारे माँ बाप हो सकते हैं, हमारे रिश्तेदार हो सकते हैं और हमारे समाज के ही लोग होते हैं। ठीक है, यही इनसे ही हम हैं और इनकी इज्जत करना, इनकी देखभाल करना। कहते हैं कि जैसे जैसे हम बुढ़ापे की ओर बढ़ते चले जाते हैं, वो हमारा एक दूसरा बचपन आता है। तो एक और प्रश्न, मतलब ध्यान देने वाली बात यह है कि जो यंगस्टर्स हैं, जो जनरेशन है, यंग जनरेशन, वो क्यों इज्जत नहीं करती है बुज़ुर्गों की। बहुत कम लोग होते हैं जो कि अपने बुज़ुर्गों की इज्जत करते हैं, उनका मान सम्मान करते हैं और बिल्कुल ही वैसे रखते हैं जैसे वो खुद को, अपने आप को देखते हैं, समाज उनको देखना चाहता है। बच्चे बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं बुज़ुर्गों की, बच्चे खेलते हैं बुज़ुर्गों के साथ। तो वहीं पे जो एडल्ट होते हैं, जो 25 से 45-40 की उम्र तक होते हैं, वो लोग क्यों नहीं इज्जत करते उतनी। तो बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है यहाँ पे जो ऑथर ने मेंशन किया है। इमोशनल पार्ट भी बहुत मेंशन किया है, जिसको हम Ethics के टर्म में भी देख सकते हैं, और एक फैक्चुअल पार्ट भी मेंशन किया है जो कि हमारे जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है। तो ये पूरा आर्टिकल उस पर बेस्ड है। आइए देखते हैं आज का आर्टिकल रेलेवेंट क्यों है। ठीक है, सो जीएस पेपर 1, जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है। Government policies and intervention, growth and development. Growth किसकी? इनकी। डेवलपमेंट किसकी? एजिंग पॉपुलेशन की। ओके, सो सबसे पहले यहां यह समझते हैं कि जब भी पॉपुलेशन की बात करेंगे ना, तो हमें Demographic Dividend की बात जरूर आएगी। और Demographic Dividend क्या होता है? आज से कुछ हफ्तों पहले मैंने शायद एक आर्टिकल आया था, मैंने आपसे कहा था कि यूथ बल्ज क्या होता है, Demographic Dividend क्या होता है। तो दोस्तों, Demographic Dividend एक वो टर्म है, एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है, जो कोई भी कंट्री अगर उसकी इकोनॉमिकली ग्रोथ हो रही है, ठीक है, उसकी जीडीपी इंक्रीज हो रही है और फाइनेंशियली वो ग्रो कर रही है, इकोनॉमिक ग्रो कर रही है, सामाजिक आर्थिक स्थिति थोड़ी सी ऊपर हो रही है, ठीक है, उसकी वजह जो ये है, अगर उसकी वजह है यूथ, जो कि यूथ कौन है, 15 साल से कितने साल तक, 49 इयर्स, ठीक है। अगर ये पॉपुलेशन है तो वो Demographic Dividend कंट्री है, जहां पे यूथ की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा हो, जो कि वर्किंग पॉपुलेशन सबसे ज्यादा हो as compare to non working population. Okay, so basically India अभी सबसे ज्यादा Demographic Dividend पे है। इंडिया की जो पॉपुलेशन है सबसे यंग है। ओके, एवरेज इंडियन की जो पॉपुलेशन है आज की डेट में वो है 28 साल। ओके, वहीं पे चाइना की जो एवरेज चाइनीज पॉपुलेशन है वो है 37 इयर्स, यूरोप की 45 इयर्स और जापान की 49 इयर्स। मतलब कि आने वाले टाइम पे, ये जो टाइम है 2030-40 तक का, इंडिया अपने पीक पे होगा और अभी भी इंडिया अपने पीक पे है। सबसे ज़्यादा यंग जनरेशन है, सबसे ज़्यादा यंग पॉपुलेशन है, ठीक है, सबसे ज़्यादा वर्किंग पॉपुलेशन है। ओके, लेकिन ये कहते हुए हमें गर्व तो होता है, लेकिन इससे रिलेटेड हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। ध्यान देने की क्या ज़रूरत है यहाँ पे <clears throat> कि जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है, ठीक है, अगर वो वर्किंग पॉपुलेशन पे डिपेंडेंट हो जाएगी, ठीक, तो बाकी लोग क्या करेंगे, और वो उसी के बारे में आर्टिकल है, ठीक है। तो बाकी लोग को भी हमें सपोर्ट कराना होगा, बाकी लोगों को भी हम डिपेंडेंट उनको अपने ऊपर नहीं रख सकते हैं। ओके, सो वो बाकी लोग कौन है, वो Elderly पीपल हैं, ठीक। So national family health survey के डेटा के हिसाब से ये तो पता चलता है कि हमारे पॉपुलेशन में वर्किंग पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, ठीक। जहां हम वर्किंग पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, जहां हम यूथ की बात कर रहे हैं, वहां डेफिनेटली इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप आएगी, राइट। लेकिन इसके साथ साथ हमें इन चैलेंजेस को भी लेना पड़ेगा, कहीं हमारी ये ब्लेसिंग डिस्गाइज ना बन जाए, कहीं ये हमारी आशीर्वाद कहीं कलंक ना बन जाए। इस वजह से हमें इम्प्लीमेंटेशन करना होगा प्रॉपर, क्योंकि आज जो 28 साल के हैं वो आज से 25 साल बाद 50 साल से ऊपर हो जाएंगे और वो सीनियर सिटीजन के कैटेगरी में धीरे धीरे आने लगेंगे। तो हमारी पास आज हम क्या कर सकते हैं ताकि हम नेक्स्ट 25 इयर्स में जो हमारे सीनियर्स हैं, जो हमारे यंगस्टर्स हैं, वो डिपेंड ना हो, ठीक है। हमें अपने पास से सीखना चाहिए ताकि प्रेजेंट में हम वो गलतियां या फ्यूचर में वो गलतियां ना करें, ठीक। सो आर्टिकल जो है वो इसी के बारे में है। आर्टिकल ये कह रहा है कि the youth population है वो सबसे ज़्यादा है, क्योंकि वो वो India में देखी जा रही है। Now innovation entrepreneurship की मैंने बात कर ली है आपको, एंटरप्रेन्योरशिप। सो कुछ स्टेप्स ऐसे हैं जहां पे we have to take care. Now for example, poor health like inadequate education could nullify demographic advantage, ठीक है। ये कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पे हम मतलब ब्लेसिंग इन डिस्गाइज वाला मामला आ सकता है। सो पुअर हेल्थ हो गया, एडुकेशन हो गया, ठीक है, फिर पेंशन स्कीम हो गई, ये सब कुछ ऐसे हैं कि अगर हम नहीं सही से इस पे चैनलाइज करेंगे तो फिर ये Demographic Dividend, ये डेमोग्राफिक एडवांटेज मतलब कुछ नहीं रहेगा हमारे लिए, ठीक है। So national family health survey का जो कंसर्न था वो यही था कि सब कुछ बढ़िया है, अच्छा चल रहा है, बस हेल्थ से मामले में अगर हम ठीक हो जाएं और एजुकेशन के मामले में अगर हम ठीक हो जाएं तो फिर India को कोई रोकने वाला नहीं है। जेफ बेजोस ने, अमेज़न के फाउंडर ने दोस्तों ये कहा था कि ये जो 21st century है वो India की century, it's India century. India can grow, our country can grow to this level, even they can surpass US, Europe, China, Russia, अगर हम अपने यूथ बल्ज को, अपनी यंगस्टर्स की पॉपुलेशन सही जगह पे इस्तेमाल करें और वैसे ही जो हमारे Elderly पीपल हैं उनको अच्छी पॉलिसी और एक ऐसी फैसिलिटी दें ताकि वो डिपेंड ना रह जाएं, वो भी इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करें, ठीक है। So life expectancy in India elderly की क्या है? Economic advisory council to the prime minister, जिसे हम EAC PM भी कहते हैं, वो एक रिपोर्ट रिलीज करती है जिसको कहते हैं quality of life for elderly index. इसमें यह कहा गया है कि the share of elders as a percentage of total population in the country is expected to increase from 7.5 जो कि 2001 में था तो 2006 में होने वाली है, 2026 में सॉरी 12.5%, वही चीज 19.5% हो जाएगी 2050 में। ओके, अभी आसपास हम लगभग 10% के आसपास हैं, 10 से 11% के, और ये चीज़ ऑलमोस्ट डबल हो जाएगी 2050 तक, मतलब इतनी एज पॉपुलेशन हो जाएगी हमारी, ठीक है। इससे रिलेटेड मैंने आर्टिकल को यहाँ पे रेड से हाईलाइट किया है। रेड से इसलिए हाईलाइट किया है कि ये एक अलार्मिंग एरिया है, अगर हम इस पे काम नहीं करेंगे तो दिक्कत हो सकती है। देखिए, जो हमारी Elderly पॉपुलेशन है वो एक्सपीरियंस्ड है, बहुत नॉलेजेबल है, ठीक है। जो यंगस्टर्स आज इन जिस जिस डोमेन में वो काम कर रहे हैं, जो हमारे Elderly पीपल है वो काम करके छोड़ चुके हैं, उसकी जो प्रॉज एंड कॉन्स है, उसमें जो फेलियर और सक्सेस है उनको पता है। तो क्यों ना हम इफेक्टिवली उन Elderly पीपल को यूटिलाइज करें, उनके नॉलेज को यूटिलाइज करें, उनके एक्सपीरियंस को यूटिलाइज करें, ठीक है, ताकि जो यंगस्टर्स हैं उनको इन सारी चीज़ों में, इन सारी दुविधाओं में ना पड़ना पड़े, ठीक है। So while one perspective would look at them is dependent and rather दूसरा जो पर्सपेक्टिव है is potential.
ठीक है। एक तो ये है कि हम डिपेंड ना रहें, दूसरा ये है कि पोटेंशियल क्या है उनके पास, ठीक है। सो दो चीज़ें उनके ऊपर फोकस करने वाली हैं, पहली हेल्थ, दूसरी कैपेबिलिटीज, ठीक है। So challenging health care needs में जो मैंने हाईलाइट किया है वो है कि as we move to a demographic where the growth rate of elders far exceeds that of the young, the biggest challenge यहाँ पे जो आएगी वो क्वालिटी आएगी, अफोर्डेबल आएगी और एक्सेसिबल हेल्थ केयर सर्विसेज, ये सारी चीज़ें आएंगी। क्योंकि आपको पता है कि जब हम वृद्ध अवस्था में जाते हैं, जब हम बूढ़े होते हैं, आजकल तो 40-50 के उम्र में लोगों को हार्ट अटैक आने लगे हैं, ठीक है। तो सिचुएशन थोड़ी सी और डमाडोल हो रही है, लेकिन 40-50 के उम्र तो आते आते हमें बहुत सारी मेडिकल कंडीशंस हो जाती हैं, ठीक है। और यही जो क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन आर्टिकल आपका बन जाएगा ये वाला, prevention is better than cure. यहाँ पे भी Out-Patient Care की बात की है, Out-of-Pocket Expenditure की बात की गई थी, लेकिन यहाँ जो बात हुई है इस आर्टिकल में वो ये कह रहे हैं कि मेडिकल फैसिलिटीज़ वगैरह, मेंटल हेल्थ फैसिलिटीज़, फिजियोथेरेपी, ये सारी चीज़ें मुहैया करानी चाहिए, इंक्लूड करानी चाहिए Elderly पीपल को, ठीक है, ताकि वो अपने एक्सपेंसेस पे ओवर बर्डन ना हो सकें। किसी को पेंशन मिलती है, किसी को नहीं मिलती है, कोई अपने बच्चों के ऊपर डिपेंड रहता है, ठीक है। तो they require an array of specialised medical services at home, including telemedicine, physiotherapy, mental health counselling, treatment, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो जैसे एक बच्चा पैदा होता है और उसको जितनी भी ट्रीटमेंट, जितनी देखभाल की जाती है ना, वैसे ही जब एक पुरुष या महिला वृद्ध अवस्था में धीरे धीरे जाने लगते हैं, तो ऐसी ही सिचुएशन, ऐसे ही हमें देखभाल उनके लिए भी करना पड़ता है, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ों पे हमें देखभाल करना पड़ता है। हालांकि बहुत वैल्यू रखते हैं वो हमारे लिए, बहुत वैल्यू रखेंगे वो समाज के लिए, क्योंकि बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं वो, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हमें ज़रूर देखनी चाहिए, ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। नाउ जो EACPM है, जो जिसके भी हम बात किए थे, that is a non constitutional, non statutory independent body है ये, जो कि इकोनॉमिक और उससे रिलेटेड इश्यूज को सरकार को एडवाइस करती है, और ये डिसीजन डायरेक्ट PM तक जाता है, मोदी जी के पास जाता है ये स्पेसिफिकली, ठीक है। 4 पिलर्स हैं हमारे इस रिपोर्ट से रिलेटेड। एक, फाइनेंशियल वेलबींग होनी चाहिए, सोशल वेलबींग अच्छी होनी चाहिए, हेल्थ सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए और इनकम सिक्योरिटी होनी चाहिए। बहुत अच्छी बात की गई है, याद रखिएगा, ठीक है। वहीं पे <coughs> 8 सब पिलर्स हैं, economic empowerment, educational attainment, employment, physical security, basic health, psychological wellbeing, social security and enabling environment, ठीक है। कुछ चैलेंजेस आते हैं इन लोगों को, ठीक है। ये देख रहे हैं मुंबई की तस्वीर है शायद।
चैलेंजेस क्या आते हैं कि फेमिनाइजेशन ऑफ एजिंग, जितने ज़्यादा पुरुष उससे कहीं ज़्यादा महिलाएं हैं इसमें, और महिलाएं वो भी जिनकी अभी हम बात करेंगे, जहां पे इस फिगर में देखिए, जहां पे out of 58% of women elderly population 42% तो ऐसे लोग हैं जो कि विडो हैं, जो डाइवोर्सी हैं, और उसमें से, ठीक है, जो कि विडो और डाइवोर्सी हैं, it's very tough for them to survive actually. 75% तो ऐसे Elderly हैं जो कि रूरल एरियाज में रह रहे हैं, और 1/3, 75 में से 1/3 लगा लीजिए, 25% तो ऐसे हैं जो कि बिलो पावर्टी लाइन में रह रहे हैं, BPL। ठीक है, जितनी यूके की Elderly पॉपुलेशन है उतनी यहाँ की पॉपुलेशन, इंडिया की जो Elderly पॉपुलेशन है वो भूखे सोती है एक रात। जितनी ऑस्ट्रेलिया की Elderly पॉपुलेशन है उतनी लगभग यहाँ की जो Elderly पॉपुलेशन है वो भूखे सोती है एक रात। एन एस्टिमेटेड 50 लाख अलोन। ठीक है, सो कहा जा रहा है कि 2040 तक 30 years the grey population of India will be double. वही चीज़ है जो हमने डिस्कस की थी। ठीक है, सो ये कुछ चैलेंजेस हैं फेमिनाइजेशन ऑफ एजिंग के कि majority of them are women. ठीक है, income security, India has one of the weakest social security, जो अपने पेंशन पे मात्र 1% खर्च करता है, 1% लोगों को पेंशन मिलती है, सोच रहे हैं आप। Integration of elderly in economy, there is no need to cater to the present older persons unique needs, motivation, preferences to give the chance to contribute to society. 60 साल के बाद तो इनके इकोनॉमी में कोई मतलब रिपोर्ट ही नहीं है। जो मूडीज की रिपोर्ट आती है, not Moody's, मैं रेटिंग एजेंसी का नाम भूल रहा हूँ, उनकी रिपोर्ट के हिसाब से वर्किंग वुमेन, जो घरों में काम करती हैं, ठीक है, उनका और 60s के अबव जो Elderly हैं उनका कंट्रीब्यूशन लेबर एम्प्लॉयमेंट में होता ही नहीं है, चाहे वो कोई मर्जी काम कर लें। अगर वो रिटायर्ड हैं, वो घर में काम कर रहे हैं या सीनियर सिटीजन है, कहीं पे भी सर्विस सर्व कर रहे हैं, उनका पार्टिसिपेशन है ही नहीं उसमें। इनफैक्ट जो लेडीज़ हैं, जो महिलाएं हैं जो घर में काम कर रही हैं, या फिर जो हस्बैंड हैं जो घर में काम करते हैं और जो वाइफ जॉब करती हैं, तो हाउस होल्ड एम्प्लॉयमेंट का चीज़ कुछ मेंशन ही नहीं किया गया है इसमें। ठीक है, तो ऑथर यही कह रहे हैं इसमें कि ऐसी चीज़ें हमें ले आनी चाहिए ताकि ये लोग कंट्रीब्यूट करें इकोनॉमी को। Okay, health care and services, good health lies at the core of society to ensure health ageing. हर जगह हर मोड़ पे इनको स्वास्थ्य से रिलेटेड चीज़ें मुहैया कराई जाएं, चाहे वो घर पे हो चाहे बाहर हो। Out of pocket expenditure कम होना चाहिए, इंश्योरेंस होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ इन पेशेंट इंश्योरेंस नहीं होना चाहिए, आउट पेशेंट इंश्योरेंस भी होना चाहिए। ओके, सो <clears throat> कुछ ऐसी चीज़ें हैं ये जो HAQ quality है ये स्मॉलर सिटीज़ में, ठीक है, ये हेल्थ केयर क्वालिटीज़ जो है स्मॉलर सिटीज़ में, रूरल एरिया में थोड़ी ज़्यादा देखी जा रही है। Basic quality health care services are very inadequate, basic चीज़ें। और वो क्यों इनएडिक्वेट हैं? कुछ जो हैं वो फैमिली वाले नेग्लेक्ट कर देते हैं, ये प्रॉब्लम्स आई है, अरे हटाइए, आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे ही बहाना करते हैं, ठीक है। शिक्षा नहीं है, वहाँ के लोग पढ़ते लिखते नहीं हैं, it's natural होते जाता है वहाँ पे, ठीक है, कोई अवेयरनेस कराने वाला नहीं है। सोशल कल्चरल बिलीफ, ठीक, सोशल स्टिग्मा है, अरे आप लोग पढ़ के क्या करेंगे, खेती बाड़ी करिए, ठीक है। Low trust on institutional health care, doctors hospitals, इन लोगों पे विश्वास ही नहीं है, ठीक है। नुस्खे पे जीते हैं लोग यहाँ पे, ये नुस्खा अपना लो, वो नुस्खा अपना लो, नुस्खा अगर रिएक्ट कर गया तो नुस्खे के ऊपर नुस्खा लगा लो, तो ये सारी चीज़ें हैं। Affordability exacerbate at the situation for the elders, ठीक, अफोर्डेबिलिटी है ही नहीं, दवा इतनी महंगी है, कल को कोई गांव का व्यक्ति अगर मान भी ले, स्टीरियोटाइप ब्रेक भी करके चला जाए हॉस्पिटल में या फिर डॉक्टर के पास, तो उसके पास पे करने के लिए उसके पास पैसे नहीं है, अब वो ना एक रात वो हॉस्पिटल में रुक सकता है, ठीक है। Inequity in health care access, ठीक है, जब इक्विटी की बात बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। Inequity in health care access, कभी कभी ये भी देखा गया है कि प्राइवेट वार्ड्स, प्राइवेट हॉस्पिटल में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में Elderly के लिए तो वार्ड्स ही नहीं हैं, ठीक है, स्पेशल कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है। बूढ़े बेचारे वो लाइन में लग लग के तो ऐसी ही आधी तबीयत खराब हो जाती है, जब उनका नंबर आता है तो फिर वो और टूट जाते हैं, ठीक है। So who are already physically, financially and psychological restricted understanding responding to the medical treatment and all. <clears throat> कुछ स्कीम्स भी ले आई गई थी। अच्छा, मेरा एक सवाल था आप लोगों से यहाँ पे, ये कुछ 3 क्वेश्चंस हैं जिसपे हम आएंगे, ठीक है। इनएडिक्वेट स्कीम्स, कुछ ऐसी स्कीम्स हैं जो कि कहने को तो है इंट्रोड्यूस, लेकिन कोई काम नहीं है उनका, मतलब नहीं हो पा रहा है। That's why जो अगर आप इन गरीबों को, इन जो Elderly पीपल है जो गरीब हैं, उनको अगर आप जॉब नहीं दे रहे हो, उनको अगर आप इनकम का सोर्स नहीं दे रहे हो, तो फिर वो विशियस साइकिल में घूमते रहेंगे। उनके बच्चे भी गरीब होंगे, उनकी जो परवरिश होगी वो भी गरीब तरीके से रहेगी, और फिर वो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे हेल्थ को और एजुकेशन को। So the vicious cycle of poor and unaffordable health cost further accelerated by और फिर ये क्या होगा, इस वजह से इकोनॉमिकली अनप्रोडक्टिव होंगे, डिपेंडेंट हो जाएंगे अपने फैमिली के ऊपर और दूसरों के ऊपर, ठीक है। This and poor physical health and adds the mental emotional problem, ठीक है। एक तो ऊपर से उनके पास कमाने का कोई जरिया नहीं, ठीक है, ऊपर से उनकी तबीयत वैसी ख़राब रहेगी, ऊपर से जो फैमिली वाले हैं वो अलग प्रेशर देंगे, तो कहीं ना कहीं एक मेंटल इमोशनल प्रॉब्लम आ जाएगी और एक ब्रेकडाउन हो जाता है, आइदर हार्ट अटैक और बीपी और several other problems, okay. The government does not cover the scheme, elderly takes care of these in completely inadequate.
मतलब कि ये सारी चीज़ें हैं जो खास करके गवर्नमेंट की स्कीम्स में नहीं मेजर की गई हैं, हटा दिया गया इन सारी चीज़ों को, ठीक है। जैसे मैंने कहा था, आपको भी एग्जाम्पल बताया है, 2007 में एक लॉ आया था। लॉ आया क्या था, पिटिशन फाइल हुई थी, तो जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सारे स्टेट से ये कहा था कि भाई <clears throat> आप अपने हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में Elderly patients, Elderly persons की पेशेंट्स की फैसिलिटी को बढ़ाइए, ध्यान रखिए। और एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी सुप्रीम कोर्ट के पास कि 2019 में कि लगभग 16 स्टेट्स, कुल मिला के 16 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज, उनके पास एकमात्र सिंगल बेड या वार्ड नहीं है Elderly पीपल के लिए। This is such an horrifying incident, ठीक है। तो हेल्थ केयर स्पेंडिंग बहुत ज़रूरी है दोस्तों यहाँ पे, and well equipped medical staff, care facilities and rehabilitation services, जैसे हॉस्पिस वगैरह होता है, ठीक है। आज की सिचुएशन जो ये है कि 1.3 हॉस्पिटल्स बेड हैं, 0.65 फिजिशियंस हैं, 1.3 नर्सेज ऑन एवरी 1000 पीपल, मतलब कि 1000 पीपल पे एक फिजिशियन या फिर आधे, मतलब आधे कभी देखेंगे कभी नहीं देखेंगे, वो एक बेड अवेलेबल है 1000 पीपल पे, ठीक है। ये चीज़ें इंप्रूव हो सकती हैं, कोविड में हमने करके दिखाया है, थोड़े मोड़े लेवल पे हम कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन चाहिए, पॉलिसी चाहिए, नीति निर्माण चाहिए, फैक्ट्स फिगर के साथ हमें कर सकते हैं यहाँ पे। We need to accelerate the implementation of program such as national programme for health and health care and elderly, okay. तो ये कंप्लीट हो गया, ठीक। इससे रिलेटेड आपके मैंने 3 क्वेश्चंस रखे हैं, प्लीज़ आप इस पे कमेंट करके बताइएगा कि क्या इसके आंसर्स होंगे, ठीक है। Demographic characteristics, health day, international bodies and ये 4 क्वेश्चंस हैं, मज़ेदार क्वेश्चंस हैं, प्रीलिम्स फैक्ट्स हैं, कमेंट करके बताइएगा, ओके। आगे बढ़ते हैं हम, a chance to tap India's high equity in Myanmar. हम इस आर्टिकल के बारे में बात कर रहे हैं। तो बेसिकली क्या हुआ कि जो इंडिया के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन श्रृंगला साहब, इनकी इमेज यहाँ पे है, ये हैं वो, ठीक है। ये अभी रिसेंटली म्यांमार गए थे और पॉजिटिव आउटकम रहा इनके जाने के बाद, काफ़ी लुक्रेटिव और काफ़ी जो वहाँ की इंटरनल सिक्योरिटी इश्यूज चल रहे हैं म्यांमार में, उस सिचुएशन में ये जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो गए हैं। टॉक्स हुई है इन दोनों के बीच में और सक्सेसफुल टॉक्स रही है। एक बायलैटरल रिलेशन जो है वो पुरानी जो रिलेशन थी वो फिर से जिंदा हो गई है और मिलिट्री अब सपोर्ट कर रही है इंडियन को, इंडिया गवर्नमेंट को यहाँ पे, ठीक है। तो हुआ क्या था, तो बेसिकली थोड़ा सा बैकग्राउंड में हम चलते हैं।
बैकग्राउंड में ये जाते हैं कि इंडिया और म्यांमार की जो रिलेशनशिप है, ये आप देख रहे हैं, भारत ये है हमारा और ये म्यांमार है ये पूरा, ठीक है, ये नापिडॉ एंड ये Yangon, okay. So India Myanmar relation जो है वो एक ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप के तहत आई थी 1951 में, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू जी को बहुत प्रिय, वैसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री थे और इंटरनेशनल रिलेशन में बहुत इनका इंटरेस्ट था। तो 1951 में ये ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप के थ्रू एक ये पैक्ट साइन हुआ था। After that the foundation was more meaningful relation to the establishment of during Rajiv Gandhi के टाइम पे 1987 में जब वो विजिट किए थे तो और मजबूत हो गई थी ये सिचुएशन, ये पार्टनरशिप, ठीक है। अभी जो प्रोग्राम था that was totally जो वहाँ पे मिलिट्री कूप है उसको चेंज करके हल्का सा हम अब डेमोक्रेटिक फॉर्म में ले आना चाह रहे थे। हम सबको पता है कि जो आंग सांग वहाँ पे जो लीडर हैं आंग सान सू की, उन्होंने इलेक्शन जीता था, जो कि नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी वो उनकी पार्टी हुआ करती थी। उन्होंने इलेक्शन जीता, ठीक है। इलेक्शन जीतने के बाद जो वहाँ की जो पूरी जनता थी सब सपोर्ट करने लगी उनको, सारे पार्टी सपोर्ट करने लगे। लेकिन जो मिलिट्री थी वहाँ की वो थोड़ी सी बहुत स्ट्रांग है मिलिट्री, ठीक है, जैसे पाकिस्तान की मिलिट्री स्ट्रांग है, ठीक। तो कहीं ना कहीं मिलिट्री को लगा कि उनका अब जो है पावर छिन रही है, उनकी जो अथॉरिटी है, उनकी जो डिस्क्रिशनरी पावर होती है वो छिन रही है। इस वजह से मिलिट्री कूप धीरे धीरे बढ़ने लगा और जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज थे, इनफैक्ट जो आंग सान सूकी की जो पार्टी थी नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, इनको धीरे धीरे ये लोग ग्रैब करने लगे और जेल में डालने लगे, ठीक है। तो मिलिट्री कूप होने लगा, मतलब कि जो संविधान है अब वो उसका मिलिट्री का राज चलेगा, ना कि कॉन्स्टिट्यूशन का राज चलेगा, ठीक है। सो <clears throat> ये यहाँ पे लिखा हुआ है जो यहाँ पे इनके जो मिलिट्री मैन हैं उन्होंने जल्दी ही ये सारी चीज़ों को वायलेट करने लगे और violating the constitution and putting down the opposition into iron hand, सबको जेल में डाल दिया। इनफैक्ट जो आंग सू की हैं उनको भी जेल में डाल दिया इन्होंने। और फिर से एक मिलिट्री कूप का अब मिलिट्री राज चलने लगा है यहाँ पे, ठीक। तो कहने का मतलब यहाँ था ये था कि बहुत दंगे हुए, बहुत फसाद हुए और लोगों की जानें गईं, लोग रेफ्यूजी बने। और अब जितनी भी अब जो एशियन कंट्रीज़ हैं, इनफैक्ट जो इंटरनेशनल कंट्रीज़ हैं, वो परेशान हो गई थी कि अब इसमें कंट्री में डेमोक्रेसी फिर से कैसे लाया जाए। तो इंडिया का बहुत बड़ा रोल था यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे जो हमारे सेक्रेटरी साहब हैं वो गए थे और अच्छे से डिस्कशन की थी यहाँ पे, ठीक। तो Myanmar is an essential element in India's practice of regional democracy, मतलब कि क्षेत्रवाद, इसको रीजनलिज्म को हम कहते हैं क्षेत्रवाद, ठीक है। Regional democracy in this Indo Pacific serve as a land bridge to connect South Asia and South East Asia, ठीक है। एक लैंड ब्रिज भी है जो कनेक्ट करती है इंडिया को म्यांमार से, साउथ ईस्ट से साउथ ईस्ट एशिया की तरफ, ठीक।
जब हम म्यांमार के बारे में बात करते हैं India के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो चाइना के साथ कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये है चाइना, ये है India, बीच में है म्यांमार, ये एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन प्लेयर है यहाँ पे, ठीक है। हालांकि रिलेशन बहुत अच्छे हैं म्यांमार के India से, लेकिन चाइना के भी खराब नहीं है, ठीक है। So if India is to become an assertive regional player in Asia, ठीक है, अगर पावरफुल बनना है India को पूरे एशिया में, तो अपने नेबर कंट्रीज के साथ अच्छा व्यवहार, अच्छे रिलेशंस करने होंगे, चाहे वो लैंड से रिलेटेड, एयर से रिलेटेड या फिर मिलिट्री, ठीक है, या वाटर से रिलेटेड, ठीक है। सो <clears throat> हमें वो रिलेशनशिप मजबूत करनी होगी, ठीक है। सो हाउएवर चाइना जो है वो बहुत बड़ा रोल ब्लॉक बना हुआ है इन सारी सिचुएशन में। जो जो India करता है म्यांमार को सपोर्ट करने के लिए, वो चाइना करता है। हालांकि रिसेंटली जो सेक्रेटरी साहब हैं वो लगभग I think 1 million vaccine के डोजेस लेके गए हैं वहाँ पे और डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो एक अच्छी बात होती है यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि India ने उस टाइम पे सागर, आपने सुना होगा, security and growth for all in the region, Indian Ocean की ये पॉलिसी इंट्रोड्यूस की थी, जहां पे Sittwe port in Myanmar, Rakhine state, यहाँ पे एस्टैब्लिश किया था, ठीक। This Sittwe port is meant to be India's answer to Chinese forefront in Kyaukphyu port, वो मैंने दिखाया नहीं है यहाँ पे, वो इमेज बाकी रह गई थी, which is the intended to cement China's geocentric footprint, ठीक है। सो जो सागर है वो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है India की तरफ से। एक तरीके का हम सीमेंट बॉर्डर बना रहे हैं for Chinese not to enter in India via Myanmar, okay. Now अब क्रिटिकल क्या हो सकता है? Critical for India's national security interest. The critical could be जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है ना, बेसिकली इनका जो मुद्दा था वो वैक्सीन तो लेके गए थे, ये एक डेमोक्रेसी की स्थापना का सपना लेके गए थे कि चलो हम बात करेंगे मिलिट्री से, लेकिन जो मेन मुद्दा था इनका, जो मेन मुद्दा यही था कि जो कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, ठीक है, वो बेसिकली India के इंटरनल सिक्योरिटी को प्रॉब्लम कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं India में, ठीक है, which is affect by left wing extremism, ठीक है, narcotics trade route, golden triangle जिसे हम कहते हैं, golden crescent and golden triangle, जहां से भारी मात्रा में ड्रग्स, नारकोटिक्स लैंड, वाटर के थ्रू दूसरे कंट्रीज में आते हैं, India में आते हैं। हालांकि India ने इसको बहुत ज़बरदस्त चकमा दिया था, लड़ा था इसे ऑपरेशन सनशाइन के through, carried out joint military operation India Myanmar दोनों ने किया था, लेकिन अभी भी इसके डेफिनेटली बहुत अच्छा खासा लेवल पे बिजनेस चल रहा है। तो एक तो ये था इनका मुद्दा कि भाई ये फिर से बढ़ रहे हैं, इसको हमें मिल के ध्यान देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो पार्टनरशिप है इनकी, इकोनॉमिक कोऑपरेशन है, many Indian companies has significant economic trade and agreement, ठीक है, जैसे गेल हो गया, एसआर हो गया, ONGC विदेश लिमिटेड, इन लोगों का बहुत अच्छे मात्रा में इन्वेस्ट किया है इन लोगों ने म्यांमार के एनर्जी सेक्टर में, ठीक है। तो इनका जो कंसर्न था एक तो ये था लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है मणिपुर, मेघालय, इसमें बहुत बढ़ रहा है, ठीक है। जैसे मणिपुर में मणिपुर पीपल्स लिबरेशन आर्मी, उसकी सक्रियता काफ़ी बढ़ रही है, ठीक है। तो border security and stability in its neighbourhood was clearly conveyed, साफ साफ बता दिया था इन्होंने कि भाई ये सिचुएशन है हमारे बॉर्डर में और इसको कंट्रोल करना हमें, तो हम दोनों को मिल के, ठीक है, ताकि ये टेंशन होगी तो दोनों तरफ होगी, सिर्फ एक तरफ नहीं होगी, ठीक। सेकेंड इशू जो था वो था रेफ्यूजी का। जो भी मामला हो रहा है, जो भी कर्मकांड ये हो रहे हैं म्यांमार में, उसकी वजह से ढेर सारे भारी मात्रा में रिफ्यूजीज दूसरे कंट्री में जा रहे हैं। दूसरे कंट्री का यहाँ मतलब है कि इंडिया में ही आ रहे हैं, क्योंकि इंडिया ऐसी कंट्री है जो सबको एक शयन देती है और उसको प्रोटेक्ट करती है। यही सिचुएशन थी 1980s में जब बांग्लादेश में ऐसा हुआ था, तो इंडिया ने जितने भी माइग्रेंट्स थे, रिफ्यूजीज थे, सबको उठा के जंगल में कर दिया था। उठा के मतलब कि सबको डिप्लॉय वहां कर दिया था और सबका ख्याल रखा था, खाना पीना, रहना सोना पाना, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड सब कुछ किया था इंडिया ने, ठीक है। तो लोग इसी चक्कर में आते हैं कि इंडिया बहुत अच्छी कंट्री है, लोग मना नहीं करेंगे, हम जाएंगे और कुछ ना कुछ तो हमें मिल ही जाएगा। तो लोग माइग्रेट होते हैं, रेफ्यूजी होते हैं। इस वजह से क्या होती है, हमारी फिर सोशल इश्यूज बढ़ने लगते हैं, ठीक है, फिर हमारी इकोनॉमी डिस्टर्ब होने लगती है, ठीक। तो इसीलिए जो CAA NRC का मुद्दा था वो इंपॉर्टेंट था यहाँ पे कि कितने रेफ्यूजीज आ रहे हैं उनका नंबर रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। I hope ये सारा मुद्दा आपको समझ में आ रहा होगा, ये धीरे धीरे कहाँ से कहाँ जा सकती है बात। एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे मेंस का क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है। Given the strategic importance of Myanmar, the recent coup defeat will have geopolitical implications for the region and India. Discuss. चर्चा करनी है, चर्चा करने रिटन डिबेट है, प्लस माइनस दोनों करके आप बताइएगा, नेगेटिव पॉजिटिव क्या इसका आंसर हो सकता है। फ्रेमवर्क बताना, आंसर लिख के मत बताइएगा, क्या क्या लिख सकते हैं आप, ठीक है, कैसे अप्रोच करेंगे यही आप बताइएगा इसमें, ओके। चलिए अब बढ़ते हैं आगे हमारे तीसरे न्यूज पे, जो कि है Gulf Cooperation Council and India. देखिए <coughs> ये जो न्यूज़ है मैं दोबारा नहीं कवर करूंगा क्योंकि ये joint comprehensive plan of action है। ये ईरान और यूएस के बीच में जो एक मैक्सिमम प्रेशर वाली बात चल रही थी, जो कि यूएस ने जब ट्रम्प साहब थे उन्होंने इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिया था। अभी कुछ दिन पहले ही ये बात हुई थी हमारे बीच में, तो मैं उस वीडियो का लिंक भी दे दूंगा जो जिस दिन हमने ये कवर किया था, ठीक है। तो जो इकोनॉमिक सैंक्शन की बात हो रही थी वो इम्पोज किया था ट्रम्प साहब ने ईरान के ऊपर, जिसकी वजह से ईरान की जो इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में आ गई थी, ठीक है। लेकिन अब जो ईरान था वो धीरे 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 यूएस और यूरोप को छोड़ के अब जा रहा था चाइना और रशिया के पास मदद के लिए, ठीक है, ऐसे ही होता है। तो जो बिडेन साहब जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं अभी, वो जब आए तो उन्होंने इस सैंक्शन को धीरे धीरे लिफ्ट करने को कहा, ठीक है, और ईरान को कहा कि आप भी हमारा साथ दीजिए और जो न्यूक्लियर डील है, जो भी यूरेनियम से रिलेटेड बातें हैं या फिर जो ऑयल से रिलेटेड प्राइसेस हैं, मार्केट्स हैं, वो आप हमारे साथ नेगोशिएट फिर से करना शुरू करिए, ठीक है। ये था मैक्सिमम प्रेशर, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं था। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो उस दिन का वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप प्लीज़ उसको वॉच कीजिएगा। आज का जो मुद्दा है, आज का मुद्दा Gulf Cooperation Council से रिलेटेड है, ओके। अब ये क्या होता है Gulf Cooperation Council? So basically ये मुद्दा है यूएई का, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है। यूएई अब ईरान और इजराइल, ठीक है, दोनों को मनाने में लगा हुआ है। हमको सबको पता है ईरान और इजराइल में कितने ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स रह चुके हैं in the past, right. So UAE अब दोनों को मनाने में लगा है। लगातार मीटिंग हुई थी इस मामले को लेके कि भाई अब क्योंकि अब टैरिफ्स बढ़ रहे हैं, ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं और टेररिज्म बढ़ रहा है, ठीक है, जो आइडियोलॉजिकल वॉर है वो ज़्यादा हो रही है, ठीक है। तो एक अफेक्टिव ट्रेड के लिए इन दो कंट्रीज़ की बात नहीं है, हम सारे वर्ल्ड में पूरे जितनी भी कंट्रीज़ हैं, मेजर कंट्रीज़ हैं जो कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती रहती हैं, उनको दिक्कत हो रही है, उनको दिक्कत हो रही है तो इनको भी दिक्कत हो रही है क्योंकि इकोनॉमिक सैंक्शन लग रहे हैं, ठीक है। सो यूएई यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है और बार बार मीटिंग हुई है इन लोगों के बीच में, बार बार समझौते हुए हैं। तो आज हम इस आर्टिकल को ज़्यादा डिटेल में आप मत पढ़िए, मैंने इसीलिए यहाँ पे GCC के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। ये हमारे इंडियन डायस्पोरा से रिलेटेड है, regional grouping, India and its neighbourhood, bilateral grouping and agreement, GS paper 2 का टॉपिक है, ठीक है। सो Gulf Cooperation Council क्या होता है, ये आप इमेज देख रहे हैं, ये सारे Gulf Cooperation Council के मेंबर्स हैं। ये एक ऐसी काउंसिल है जहां पे राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और क्षेत्र से रिलेटेड जितने भी पॉलिसीज हो सकते हैं वो सब मिलके ये कंट्री अपने में शेयर करती हैं। पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, रीजनल, ठीक है, सारे कुछ शेयर करते हैं ये लोग, ठीक है। ये स्टैब्लिश हुआ था 1981 में अमंग बहरीन, कुवैत, Oman, Saudi Arabia, UAE view their special relation, geographical proximity, similar political system based on Islamic belief, joint destiny and objective, common objective, ठीक है। इन कंट्रीज को, इसको हम कहते हैं GCC, Gulf Cooperation Council, ठीक है। The structure of GCC consist of Supreme Council, the highest authority, उसके बाद आता है मिनिस्टेरियल काउंसिल, फिर आता है सेक्रेटरी जनरल, सुप्रीम, मिनिस्टेरियल, फिर सेक्रेटरी जनरल। और ये कहां पे लोकेटेड है? ये है रियाद, सऊदी अरेबिया में जो सेक्रेटेरिएट है इनका। इनका एक टैगलाइन है सॉलिडारिटी एंड स्टेबिलिटी डील। तो the member of GCC जो हैं वो डील करते हैं रिसेंटली सऊदी अरेबिया से to remove all the sanctions over Qatar and reopen. हुआ क्या था 2017 में, ठीक है, मैं बैकग्राउंड बता रहा हूं आपको। 2017 में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और कुछ कंट्रीज मिलके जो कतर है उस पर इकोनॉमिक सैंक्शन इंपोज कर दिया था कि इस कंट्री से अब हम कुछ लेन देन नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनके बीच में जो टेररिज्म है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और इनका कहना था यूएई का कि जो कतर है वो इस्लामिक स्टेट ऑफ जो रिपब्लिक जितने भी मुस्लिम आइडियोलॉजिकल जो लोग हैं जो सपोर्ट करते हैं टेररिज्म को, कतर उनको सपोर्ट कर रहा है, कतर उनको फंड कर रहा है, टेरर फंड कर रहा है। इस वजह से इन्होंने इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिया था कतर पे। लेकिन अब जो है, अब मामला फिर से रीनिगोशिएट हो रहा है और ये कह रहे हैं कि चलो भाई फिर से हम आपको मौका दे रहे हैं, let us सारी चीज़ें गिले शिकवे भूल के आप लोगों की सेवा में, सोशल सर्विस में और देश के सर्विस में आप अपनी पॉलिसी, चाहे वो सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक कोई भी सेक्शन में हो, वो आप इम्प्लीमेंट करिए हमारे साथ, ठीक है। तो यहाँ पे यही हुआ था कि अब जो GCC के मेंबर है वो कतर से फिर से सैंक्शन किए हैं, reopen the land, sea and air borders to Qatar, ठीक है। अब Qatar land, air, sea border कहीं पे भी जा सकता है, ठीक है। एक मूवी आई थी अक्षय कुमार की बेबी, ठीक है, वो देखिएगा, कतर से रिलेटेड बहुत अच्छी मूवी है, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी थोड़ी सी, ठीक है। तो रीज़न यही था इसका, to unite efforts to promote Gulf region and to confront challenges that surround them. Specially कौन से चैलेंजेस थे? Iranian regime's nuclear and ballistic missile program, plans for sabotage and destruction. समझ में आया जो मैंने बात कर रहा हूं आपको कि ईरान की जो रिजीम न्यूक्लियर और बैलिस्टिक मिसाइल के जो प्रोग्राम है, ताकि गुस्से में आके ईरान किसी दूसरे कंट्री के साथ मिल जाए और एक न्यूक्लियर वॉर ना कर दे, एक सेबोटाज ना कर दे, किसी को तोड़ तहस नहस ना कर दे चीज़ें, ठीक है। इस वजह से ये लोग फिर ये सैंक्शन है वो रिमूव किए हैं और इनके साथ डील पक्की की है, ठीक है।
कोई भी इंटरनेशनल relation का टॉपिक आएगा, सिर्फ वो टॉपिक इंटरनेशनल relation से है इंपॉर्टेंट है इसलिए नहीं इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया की क्या स्टैंड है, इंडिया का क्या रोल है उसमें, इसलिए वो इंपॉर्टेंट है। कभी भी आप आईआर का टॉपिक पढ़ेंगे तो इंडिया का स्टैंड हमेशा होना चाहिए उसमें। यही मतलब ही है, यही मुद्दा है आईआर को इंक्लूड करने का, ठीक है, कि इंडिया से रिलेटेड क्या स्टैंड हो सकते हैं, इंडिया से रिलेटेड क्या अचीवमेंट्स हैं, इंडिया को क्या करना पड़ेगा और इंडिया क्या कर सकता है। यही चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन की है कि India's relation with Gulf region, India and GCC, the friendly relation has been reflected in the bilateral trade, 121 billion remittance, ये पैसे रुपए का मामला चलता रहेगा, ठीक है। GCC suppliers account for 34% of India's crude import, 34% जो है वो क्रूड इंपोर्ट आता है इन GCC countries में, इंडिया में, GCC countries से इंडिया में, okay. India and Iran, India has always shared a friendly relationship with Iran, लेकिन जो है अभी इंडिया ईरान के बीच में जो टाई अप थोड़ी सी है वो कमज़ोर पड़ गई। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ट्रंप साहब ने, क्योंकि यूएस का दोस्त था इंडिया, बहुत अच्छा दोस्त है, तो ट्रंप साहब ने ये जो जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान था उसमें से विड्रॉ कर लिया था, इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिया था। अब उस वजह से फिर ईरान को इंडिया से थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, ठीक है। तो वही दोस्त दुश्मन का दुश्मन, वही दोस्त का दोस्त दुश्मन का दुश्मन वाली बात हो गई, ठीक। मई 2018 में यूएसए अबेंडन्ड, ये वाली बात थी जो ट्रंप साहब ने की थी। इंडिया और कतर के बीच में एक अच्छा relation है, and even at the sanction of Qatar India maintained a cordial relationship, ठीक है, ऑयल से रिलेटेड। देखिए ये लोग इंडिया कभी भी इनके इंटरनल मामलों में नहीं पड़ा है, ठीक है। इंडिया ने हमेशा, कभी भी ऐसा सिचुएशन आया तो इंडिया ने हमेशा नाम वाली पॉलिसी अपनाई है, नॉन अलाइंग मूवमेंट, ठीक है, और ये इनके इंटरनल मैटर थे। तो जब कतर पे इकोनॉमिक सैंक्शन लगाया गया था तब भी कतर से इंडिया के रिलेशन अच्छे थे और वहाँ से ऑयल इंपोर्ट हो रहा था और बिजनेस चल रहा था। अब इंडिया और Gulf, Gulf is like entire पूरा region, the Gulf is among the top trading partner, deepening energy interdependence and marking growing volume of energy imports to India. There is also a prospective substantial investment in the Gulf of Indian hydrocarbon sector. ठीक है, माइग्रेंट वर्कर बहुत ज़्यादा हैं हमारे गल्फ कंट्रीज में, यहाँ से इंडिया से जो वहाँ जा रहे हैं। Migrant worker in the region stands 7 million, ठीक है, 1 मिलियन में 10 लाख होते हैं, 7 मिलियन में 70 लाख लोग इंडिया से बाहर गए हैं गल्फ कंट्रीज में नौकरी करने, ठीक है। और जो इंडिया और गल्फ के साथ जो कॉपरेशन है वो इसलिए भी है क्योंकि ग्रोइंग सिक्योरिटी, जो हमारे टेररिज्म है उस पर ये लोग काम कर सके मिलके, ठीक है। India and Gulf country are taking tentative step towards defence cooperation, ठीक। फॉर एग्जांपल सऊदी अरेबिया में वुमेन कोर्ट में India mega multilateral Milan exercise, ठीक है, ये एक एक्सरसाइज थी ताकि एक साथ मिलकर ये डिफेंस कोऑपरेशन के साथ काम करें ताकि टेररिज्म कम हो, इनसिक्योरिटी कम हो और कोऑपरेशन बढ़े इनके साथ, ओके। एक आर्टिकल है यहाँ पे मैं दिखाना चाहता हूँ, ये है, so this article prevention is better than cure, ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसलिए बन सकता है क्योंकि prevention is better than cure, there out patient, basically in patient और आउट पेशेंट केयर की बात की है, ठीक है। आपको पूरा आर्टिकल पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं जब आप फ्री PDF download करेंगे, नीचे समन्वय फॉर्म का लिंक दिया है, उसमें से आप जब डाउनलोड करेंगे तो ये सब चीज़ें मिल जाएंगी आपको। मैं स्क्रीनशॉट भी दे दूंगा न्यूज़पेपर का, ठीक है। मेन इस मुद्दे में जो बात की गई है prevention is better than cure का मतलब ये है कि जो इंश्योरेंस है, चाहे वो प्राइवेट कंपनी इंश्योरेंस दे रही है चाहे वो सरकारी कंपनी इंश्योरेंस दे रही है, उनमें बहुत फर्क है इन पेशेंट और आउट पेशेंट में। इन पेशेंट क्या होता है? इन पेशेंट होता है कि जो जब आप हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं, ठीक है, तो हॉस्पिटल में जब आप एडमिट हो गए उससे रिलेटेड फिर जितने भी खर्चे हैं, चाहे वो आपका कोई भी टेस्ट हो गया, डॉक्टर की डेली की फीस हो रही है, रूम रेट है रात का, बेड का चार्जेस है, ऑक्सीजन का चार्जेस है, इंजेक्शन का चार्जेस है, कोई ऑपरेशन हो रहा है उसका चार्जेस है, वो सब इन पेशेंट में आता है, ठीक है। आउट पेशेंट में क्या होता है, जैसे आप क्लिनिक जा रहे हो, ठीक है, आप हॉस्पिटल में नहीं हो लेकिन फिर भी आप हेल्थ केयर, हेल्थ सर्विसेज ले रहे हो, ठीक, जैसे डॉक्टर की कंसल्टेशन फीस हो गई, दवाइयाँ हो गई, टेस्ट हो गए, देश भर के टेस्ट हो गए, ठीक है, और डेली कुछ ना कुछ आपको डोजेस चल रही हैं, ये सारी चीज़ें हो गई आउट पेशेंट, ठीक है, हॉस्पिटल के बाहर एक आपका इलाज चल रहा है, एक हॉस्पिटल में चल रहा है। तो इनका कहना है कि जो आउट पेशेंट हेल्थ केयर है उससे इंश्योरेंस बहुत लिमिटेड है, मतलब कि उस सेगमेंट में इंश्योरेंस है ही नहीं, ठीक है। तो इसका इनका बहुत बड़ा रीज़न ये कहना कि उस वजह से जो Out of pocket expenditure है लोगों का, बुजुर्गों का, वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है, क्योंकि सारी जनता तो हॉस्पिटल में बेड बेड है नहीं, मेजॉरिटी ऑफ the जनता जो घर पे ही रहती है, ट्रीट करती है, अपना दवाई खाती है, सर्दी जुकाम होता है, बुखार होता है, ट्रीटमेंट होती है, इंजेक्शन लेते हैं लोग। तो जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर है आउट पेशेंट का, वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। इस पूरे मामले में यही बताया गया है, जो कुछ स्टेप्स बताए गए हैं इनके, वो ये हैं कि जो इन पेशेंट केयर है, ठीक है, वो Out-Patient Care से बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल है। क्यों इम्पैक्टफुल है? क्योंकि इन पेशेंट एक बहुत इमरजेंसी सिचुएशन है, ठीक है, आपका एक्सीडेंट हो गया, आप तुरंत भर्ती हो रहे हैं, ठीक है, इसके लिए इंश्योरेंस आ गया तुरंत। लेकिन Out-Patient Care is बहुत इमीडिएट नहीं होता है, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी नहीं होती है उसमें, ठीक है। इसलिए जो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी है वो इमरजेंसी सिचुएशन पे, ताकि हम प्रोडक्ट बेच सके अपना, इमरजेंसी सिचुएशन को अपना हथियार बनाती हैं और इंश्योरेंस सेल करती हैं। लेकिन इनका यही कहना है कि भाई जो Out-Patient Care है सबसे ज़्यादा पैसा तो वहीं खर्चा होता है। इन पेशेंट तो खैर साल भर में एक दो बार आदमी भर्ती होगा, तीन बार भर्ती होगा, लेकिन साल भर जिसकी दवाई चल रही है उसका क्या, ठीक है। तो यही कह रहे हैं the mantra should be prevention is better than cure, ठीक है। सो दूसरा इनका था कि the positive feedback in health system could mean that greater investment in inpatient care today translate to even greater inpatient care investment in future. इनका यही कहना है कि भाई अगर जितना आप फोकस करेंगे इंश्योरेंस सेक्टर में उतनी ही ज़्यादा फिर इन्वेस्टमेंट भी इन पेशेंट केयर में होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर में होगी, हॉस्पिटल के बेड्स में होगी, महंगी मशीन्स आएंगी, महंगी दवाएं आएंगी, उसी पे सारी इन्वेस्टमेंट होगी। Out-Patient Care पे कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं होगी, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हैं इसमें बताई गई हैं। और दूसरा एक बड़ा एक सटीक एग्जाम्पल इन्होंने दिया है। इन्होंने कहा है कि थाईलैंड एक ऐसी कंट्री है, इनफैक्ट यूएस को तो हम अपना रोल मॉडल मानते हैं ना, हम उसको कॉपी करते हैं, कहीं कहीं मामलों में हम एमुलेट करते हैं, लेकिन थाईलैंड भी एक ऐसी कंट्री है जिसने अपना Out-of-Pocket Expenditure जो है Out-Patient Care के मामलों में बहुत कम किया, बहुत कंट्रोल किया है। कैसे? Achievement on the universal tax finance public sector predominantly model of OP care, मतलब कि जो गवर्नमेंट है वो Out-Patient Care से रिलेटेड बहुत सारे मॉडल स्कीम्स पॉलिसीज लेके आई है। टैक्स कम किए गए हैं आउट पेशेंट वाले पे। अगर आप दवाई हॉस्पिटल में रखेंगे, खरीदेंगे और दवाई खरीद के बाहर लेके जाएंगे, अपने घर पे खाएंगे, तो उसमें टैक्सेस कम लेंगे। ये सारी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्प्लीमेंट कर किया है। बहुत सारी इसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी चाहिए, लेकिन कर सकते हैं, एक एग्जाम्पल है हमारे पास, ठीक है। So contracting with private players based on the objective and transparent criteria would also be called for, ठीक है। Of course public private partnership होनी चाहिए, लेकिन किस जगह पे होनी चाहिए, कौन सा एरिया से जहां पे वो टैप कर सकते हैं, वो इंपॉर्टेंट यहाँ स्टैंड करता है, ठीक। तो आज का ये था हमारा Editorial and Op-ed Analysis. आज हमने चार चार कवर किए हैं। I hope थोड़ा सा ज़्यादा डोज हो गया होगा, लेकिन they both and everything was important, okay. So ये जो इमेज है मैंने लास्ट में लगा रखी है, वो इमेज मैं फिर से आपको याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि इनको अकेला मत छोड़िए, इनकी इज्जत करिए, ठीक है।
इनफैक्ट ये जो आंकड़े बता रहे हैं लाइफ विथ फैमिली के, लगभग 1000 Elderly वुमेन को इंटरव्यू किया गया, उनसे ये पूछा गया कि आपको घर में कैसी ट्रीटमेंट मिलती है, और लगभग उनमें से सबने यही कहा ऑलमोस्ट कि उनको अपने परिवार में इज्जत नहीं मिलती है और एक बड़े होने का दर्जा तो बिल्कुल ही नहीं मिलता है। 52% of felt marginalised in family and society, जहाँ पे 27% उन्होंने कहा कि due to respect and regard from most of the family members. ठीक है, तो मैं फिर से कह रहा हूँ कि इनकी इज्जत करिए और इन्हीं के आशीर्वाद से आप आगे बढ़ेंगे, इन्हीं के आशीर्वाद से आप मुकम्मल होंगे, सक्सेसफुल होंगे। जैसा आप करेंगे इनके साथ, जब आप बूढ़े होंगे आपके साथ भी लोग ऐसा ही करेंगे। जैसा आप बोओगे वैसा ही आप पाओगे। ठीक है, so once again this article, today's article was mostly dedicated to elderly women. हमें इज्जत करनी चाहिए और रक्षा करनी चाहिए इनकी भी। ठीक है, सो मिलते हैं कल के Editorial Analysis में। पूछे गए क्वेश्चंस पे प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके बताइए और ये भी बताइएगा कि what else I can do for you. Okay, मिलते हैं अगले एनालिसिस में, तब तक के लिए जय हिंद।